नमस्कार, मैं हूं वैशाली शेट्टी, आप देख रहे हैं in24news।
मैं पायल शुक्ला।
आइए नजर डालते हैं 25 बड़ी खबरों पर। महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव 2024 से पहले महाविकास आघाड़ी में असहमति का चल रहा है दौर। एक और उद्धव ठाकरे के सीएम घोषित करने की मांग को शरद पवार गुट और कांग्रेस दोनों ने कर दिया है खारिज। वहीं अब कांग्रेस के विधायकों ने की है बड़ी मांग, कहा कि कांग्रेस अध्यक्ष नाना पटोले को बनाया जाए मुख्यमंत्री का उम्मीदवार।
महंत रामगिरी महाजन और बीजेपी विधायक नितेश राणे के कथित भड़काऊ बयानों के खिलाफ AIMIM Maharashtra प्रमुख इम्तियाज जलील ने छत्रपति संभाजी नगर से शुरू की चलो मुंबई तिरंगा रैली। इस दौरान कहा, महाराष्ट्र के अंदर जो हरकतें हो रही हैं वो सरकार की ओर से ही चलाई जा रही हैं। कहा, पुलिस का कैसे इस्तेमाल किया जा रहा है यह सबको है पता। महाराष्ट्र में जाति और धर्म की दीवारें खड़ी की जा रही है और की जा रही है दंगे भड़काने की कोशिश।
महाराष्ट्र के अमरावती जिले के मेलघाट इलाके में यात्रियों से भरी बस हुई हादसे का शिकार। 30 फीट गहरी खाई में गिरी बस। इस दौरान बस में मौजूद थे 50 यात्री। घटना की जानकारी मिलते ही मौके पर पहुंची पुलिस की टीम ने घायल यात्रियों को बस से निकाला बाहर और उन्हें अस्पताल में कराया भर्ती।
महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव से पहले मनसे प्रमुख राज ठाकरे ने की सीएम एकनाथ शिंदे से मुलाकात। सीएम शिंदे से मिलने उनके सरकारी आवास वर्षा बंगले पहुंचे राज ठाकरे। करीब 20 मिनट तक हुई दोनों के बीच बातचीत।
मध्य प्रदेश के जबलपुर से मुंबई जा रही गरीब रथ एक्सप्रेस ट्रेन के एसी कोच में सांप निकलने का सनसनीखेज मामला है सामने। एसी कोच की साइड अपर सीट पर सांप को देखकर यात्रियों में फैली दहशत। यात्रियों की सुरक्षा के लिए रेलवे ने कोच को किया अलग।
मुंबई में बारिश की होने वाली है री एंट्री। मौसम विभाग ने महाराष्ट्र में फिर मानसूनी बारिश की जताई है उम्मीद। आईएमडी ने सोमवार और मंगलवार को थाने, रायगढ़ और पालघर जिले में बारिश को लेकर जारी किया येलो अलर्ट।
ताज नगरी आगरा से बनारस के लिए हर रोज चलने वाली वंदे भारत एक्सप्रेस का संचालन आज से हुआ शुरू। आगरा कैंट रेलवे स्टेशन से वंदे भारत सुबह 6 बजे हुई रवाना और दोपहर 1 बजे तक पहुंची वाराणसी। बता दें कि आगरा से बनारस पहुंचने में मात्र 7 घंटे का लगेगा समय। यात्रा के पहले दिन वंदे भारत के सारे कोच थे फुल।
थाने जिले के डोंबिवली से 20 वर्षीय फल विक्रेता अली खान को पुलिस ने किया गिरफ्तार। फल विक्रेता का वीडियो हुआ था वायरल, जिसमें वह प्लास्टिक की पन्नी में पेशाब करते हुए बिना हाथ धोए फल बेचते दिखाई दिया था। स्थानीय नगर निकाय के अधिकारी अली खान के खिलाफ कर रहे हैं कार्रवाई।
उत्तर प्रदेश के झांसी से हैरान कर देने वाला मामला। सोशल मीडिया पर रील बनाने के चक्कर में बाइक से जा रहे युवक ने साइकिल से जा रहे एक बुजुर्ग व्यक्ति पर छिड़का स्प्रे। सोशल मीडिया पर सुर्खियां बटोरने के लिए युवक द्वारा की गई इस हरकत से बुजुर्ग की जा सकती थी जान। राहत की बात रही कि इस दौरान बाल बाल बचा युवक। जानकारी मिलने के बाद मौके पर पहुंची पुलिस ने आरोपी युवक की पहचान कर उसे किया गिरफ्तार।
यूपी के नोएडा सेक्टर 18 के गार्डन गैलेरिया मॉल से चौंकाने वाला मामला आया सामने। पार्किंग को लेकर कुछ लोगों के बीच हुआ विवाद और फिर की गई फायरिंग, जिसके बाद इलाके में फैली दहशत। मौके पर पहुंची पुलिस ने फायरिंग करने वाले तीनों आरोपियों को किया गिरफ्तार। साथ ही पुलिस ने हथियार भी किया बरामद। जानकारी के मुताबिक गिरफ्तार हुए तीनों आरोपी उत्तर प्रदेश के खुलजा के हैं निवासी।
उत्तर प्रदेश के कानपुर जिले से हैरान कर देने वाला मामला। यहां पर एक पति पत्नी ने लोगों को थेरेपी के जरिए जवान करने का झांसा देकर 35 करोड़ रुपए लेकर की ठगी। लोगों के साथ ठगी करने वाले दोनों पति पत्नी ने सबको दिया था झांसा कि इजराइल की ये ऑक्सीजन थेरेपी मशीन से बुजुर्ग व्यक्ति हो सकते हैं जवान। दोनों के खिलाफ डॉक्टर रेनू चंदेल ने पुलिस स्टेशन में दर्ज कराई शिकायत। फिलहाल पुलिस कर रही मामले की जांच।
उत्तर प्रदेश के महोबा जिले से सनसनीखेज मामला आया सामने। 16 वर्षीय लड़की के साथ कथित तौर पर बलात्कार करने के आरोप में 20 वर्षीय युवक को पुलिस ने किया गिरफ्तार। पुलिस के मुताबिक शनिवार रात को बहला फुसलाकर आरोपी नाबालिग को ले गया और फिर उसके साथ किया दुष्कर्म। फिलहाल पीड़िता की शिकायत के आधार पर पुलिस ने मामला दर्ज कर शुरू किया आगे की जांच।
बिहार के बेगूसराय से चौंकाने वाला मामला है सामने। पौधा तोड़ने को लेकर एक 14 वर्षीय नाबालिग की खंभे से बांधकर बेरहमी से कर दी गई पिटाई। घटना के बाद आरोपी महिला और उसके परिजन हुए फरार। घटना का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल होने के बाद पुलिस ने मामला दर्ज कर शुरू की आरोपियों की तलाश।
राजस्थान के जयपुर में आवारा मवेशियों के आतंक का खौफनाक वीडियो आया सामने। लाल साड़ी पहनी महिला को देख भड़क गई गाय और पैरों से महिला को कुचल दिया। गाय के हमले के बाद महिला के सिर, हाथ और पैरों में आई है गंभीर चोटें। गनीमत रही कि राहगीरों की सूझबूझ से महिला की बच गई जान। फिलहाल घायल महिला को अस्पताल में कराया गया है भर्ती।
राजस्थान के बाड़मेर जिले से चौंकाने वाला मामला है सामने। रात में घर में घुसा अनजान युवक तो लोगों ने उसे पकड़कर जमकर कर दी पिटाई। फिर इसके बाद उसे पेशाब पीने के लिए किया मजबूर। घटना का वीडियो हुआ वायरल, जिसमें आरोपी युवक को बोतल से कुछ पीने के लिए मजबूर करते हुए दिखाई दे रहे हैं। वीडियो वायरल होने के बाद बाड़मेर पुलिस ने मामला दर्ज कर दो आरोपियों को किया गिरफ्तार।
महाराष्ट्र में विधानसभा चुनाव को लेकर पक्ष और विपक्ष के बीच आरोप प्रत्यारोप है जारी। सीएम एकनाथ शिंदे गुट के नेता संजय निरुपम ने महाविकास अघाड़ी और असदुद्दीन ओवैसी की पार्टी AIMIM पर बोला हमला। आरोप लगाते हुए कहा कि AIMIM party Maharashtra का माहौल बिगाड़ने की कर रही है कोशिश और MVA के नेता उन्हें दे रहे हैं शह।
तिरुपति मंदिर के प्रसाद विवाद पर पंडित धीरेन्द्र शास्त्री ने दी प्रतिक्रिया। उन्होंने इसे सनातनियों के खिलाफ एक साजिश करार दिया और कहा कि भारत के सनातनियों का धर्म भ्रष्ट करने की पूर्ण रूप से की गई है तैयारी। धीरेन्द्र शास्त्री ने आंध्र प्रदेश सरकार से सख्त से सख्त कानून बनाने और दोषियों को फांसी की सजा देने की मांग की।
मध्य प्रदेश में डेंगू का लगातार बढ़ता जा रहा है कहर। ग्वालियर में डेंगू से हो चुकी है पहली मौत। ग्वालियर 500 से ज्यादा लोग डेंगू के चपेट में आ चुके हैं। इसके अलावा इंदौर, रीवा, भोपाल में भी लगातार बढ़ रहे हैं डेंगू के मामले। केवल ग्वालियर में ही इस साल डेंगू के 527 मरीज आ चुके हैं सामने।
बिहार में अगले कुछ दिनों में बदलने वाला है मौसम का मिजाज। मौसम विभाग के अनुसार 24 सितंबर से राज्य में एक बार फिर सक्रिय हो सकता है मानसून। अगले 4-5 दिनों तक बारिश की जताई गई है संभावना। 24 सितंबर से 27 सितंबर तक कई जिलों में हो सकती है बारिश।
उत्तर प्रदेश के मुजफ्फरनगर जिले से सनसनीखेज मामला आया सामने। मामूली बात पर हुई हत्या के मामले में पुलिस ने 3 भाइयों को किया गिरफ्तार। आरोपियों की पहचान दीपक, टिल्लू और मंगू के रूप में हुई। जानकारी के मुताबिक पीड़ित एक दुकानदार था, उसने आरोपियों को तंबाकू का पैकेट देने से कर दिया था मना।
सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र सरकार को दी सलाह, कहा कि वे पॉस्को एक्ट में बदलाव कर चाइल्ड पोर्नोग्राफी शब्द की जगह child sexually abusive and exploitative material लिखे। चीफ जस्टिस DY Chandrachud की अध्यक्षता वाली बेंच ने सुनाया फैसला। कहा कि चाइल्ड पोर्नोग्राफी से जुड़ी सामग्री डाउनलोड करना और उसे अपने पास रखना है अपराध। कहा अगर कोई व्यक्ति इस तरह की सामग्री को मिटाता नहीं है तो या पुलिस को इसके बारे में सूचना नहीं देता तो पॉस्को एक्ट की धारा 15 इसे अपराध करार देती है।
थाने जिले के डोंबिवली से चौंकाने वाला मामला आया सामने। अपने 2.5 साल के बच्चे की मां ने की हत्या, फिर खुद की जीवन लीला कर दी समाप्त। महिला की पहचान पूजा सकपाल के रूप में हुई। फिलहाल मनपाड़ा पुलिस ने मामला दर्ज कर शुरू किया आगे की जांच।
महाराष्ट्र के बुल्ढाना जिले में हुआ बड़ा हादसा। कंक्रीट के खंभों से लदी ट्रैक्टर ट्रॉली अचानक पलटी। हादसे में 2 मजदूरों की इलाज के दौरान हुई मौत, वहीं 3 लोग गंभीर रूप से हुए घायल, जिन्हें इलाज के लिए अस्पताल में कराया गया है भर्ती।
दिल्ली की नई मुख्यमंत्री आतिशी ने कमान संभालने के बाद ही तय किया कि वह भले ही सीएम की कुर्सी पर है काबिज, लेकिन सर्वोच्च स्थान पर अरविंद केजरीवाल ही रहेंगे। सीएम की कुर्सी संभालने के बाद ही आतिशी ने कहा, जिस तरह भरत जी ने खड़ाऊ रखकर सिंहासन संभाला, उसी तरह मैं सीएम की कुर्सी संभालूंगी। इस दौरान उनके बगल में एक खाली कुर्सी भी आई नजर।
पिछले 7 दिनों से भूख हड़ताल पर बैठे हैं मराठा प्रदर्शनकारी मनोज जरांगे पाटिल। अनशन पर बैठे मनोज जरांगे पाटिल की बीती रात से बिगड़ी तबीयत। मंत्री शंभूराज देसाई ने फोन कर दी इलाज कराने की सलाह।
फिलहाल के लिए इतना ही। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए जुड़े रहे in24news से। साथ ही in24news के social media platform YouTube, Instagram और फेसबुक को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें।